हेलो दोस्तों तो दोस्तों हमारी एक नई वीडियो में आपका फिर से स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं पोको एक्सफोर परो फाइब जी मोबाइल का रिवीव जी हां दोस्तों मैंने इसको एक विउज किया है उसके बाद में आपको रिवीव बताऊंगा तो सबसे मुझे बैस जो अच्छी चीज़ लगी वह इसका है बैक पैनल जी हां दोस्तों इस पर जो एक लाब आपको ला फिक्सीज जी हां दोस्तों यहां पर गलास है यदि गलती से स्क्रेच हो गया तोट जाता तोटने की थोड़ी दिक्ट आ सकती है बात करें तो चार्जिंग पिन की पास आपको सिम की पिन भी और मिल जाई मतलब जो एजेक्टर है वो यहीं आपको देखने को मिलेगा और का करत दो स्पिकर मुझे सबसे अच्छे दे मुझे मिले भत पात करें इसिे हैранे को एक्स फोर की आपको डो नीचे देखने को मिल जाएंगे उपकरल की बात तोछ मुझे बहुत दि अच्छे लगे तक नीचे वाक्व двухt जादा वसता है और उपर अला था हूं कम अब बात करें इसके next की तो next में इसके display की बात करें तो मुझे ऐलवाओ display बहुत याच्छी लगी है क्योंकि मैं इसको असानी से बाहर भी use कर सकता हूँ और यह इसका जो display का features है मुझे बहुत याच्छ है और इसके touch है mind blowing जी हां तो माइड ब्लोईंग यह टच है आपको यहां पर देखने को मिल जाती है इसमें बहुत शारी फीचर्स है वह जो मुझे अच्छे लगे है कुछ फीचर्स है जो मुझे अच्छे नहीं लगे है यही बात कर इसके gaming की तो gaming में यह बहुत ही अच्छा पोन नहीं है और यहां में बात करें इसके कैमरा की कैमरा खास अच्छा नहीं है अच्छा है पर इतना खास अच्छा नहीं है इसके फोटो मैं आपको दिखा देता हूं मैंने कुछ फोटो ली है यह आपके साथ में सेर कर रहा हूं पर आपको एक चीज़ दिखा देता हूं क मतलब इसका जब कैमरा ओन करोगे तो थोड़ा सा जिर्मार्ट मतलब आपको ऐसे लगेगा और प्रश्टो लेने के बाद आपको इसकी क्वाल्टिव होती अच्छी देखने को मिलेगी पर यदि वीडियो के बात करें तो आप इसके साथ वीडियो नहीं मतलब बहुत चैनल पर नए है तो और अभी तक हमारी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर ले और यहां पर जो मतलब सोरी एम आई और पोको में जो आपको देखने को मिल जाएगा कि लैप्ट हैट को नीचे करोगे तो आपको नोट्विकेशन राइ अंदर जाकर इसको टॉस much नोग सकते हो चजो इस में अच्छी लगी कुछ बात कि मुझे अच्छी नहीं लगी और यहां पर प्रोसेसर भी इसका बहुत ही अच्छा है मतलब कम ब्राइटनेस में भी आसानी से आप इसके डिस्प्ले को आसानी से देख सकते हो रीड कर सकते हो ऐसी बहुत सी चीज़ें इसमें देखने को मिली है क्योंकि मुझे मैं इसको सेवन डेज यूज किया था और ए से लगता है जैसे इसकी यहीं कम है पर मैंने को शर्याघें है करने की बाद मुझे इसमें से डिस्पले में कोई बी बात करिया कैमरा और गैमिंग की तो कैमरे वाले को बता देता हूं इसका गुड़ कैमरा है ज्यादा बेस्ट नहीं है इस परका मुझे बहुत सी चीजे में अच्छी लगी और दोस्तों यह दी और बाकी मतले नेक्स्ट में एक वीड की साथ नेनी चीजेश साथ मैं आपको लग कर एक नय वीडियो आपके साथ सेट करेंगे तो ढया क्योंकि अच्छी लगती है तो लाइक कर देना वीडियो को और चैनल पर नए है तो बहुत यह लोग आ पर यहां पर आप उपर की तरफ दिखा देता हूं इसमें टू जीवी एक्स्ट्रा रैम आपको मिल जाएगी जी हां दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं और कि मुझाल के बात करने के भाद इसके आल पर किलिक करोगे तो उस पर आपको टूजी वी रैम एक्ष्ट्रा देखने को मिल जाएगी 128 GB तो रोम है परंतु 16 GB प्लस 2 GB रैम एक्स्ट्रा मतलब 8 GB रैम आपको यहाँ पर देखने को मिलती है तो इस परकार मैंने आपको सारे चीज़े मैंने आपके साथ चेर कर दी है यदि आपका कोई सुजाओ है इसी वीडियो से लेटिर तो में कमेंट बॉक्स ल कि अपकी है बॉक्स लेएगी 12 वीडियो से लेगाँ पर कार दो इसज़े जिए को पर दो को को सारे आपके साल आपके साल दो इस जाब को जाएगी 12 वीडियो से वेश्य만 आपके साल तो